मोगा में गत दिनों वेदान्त नगर की रहने वाली व्यक्ति से हुई 5 लाख रुपियों की लूट के मामले में पुलिस ने 5 रुपियों को काब्बू करने में बड़ी सफलता हासिल की है इस सबंद में जानकर देते हुई SSP विवेक शील सोनी ने बताया कि कमल कुमार जोकी गुरुनानक मार्किट में किरियाना का काम करता है वे शाम को अपनी दुकान बंद कर अपने घर वेदान्त नगर जा रहा था जब घर के नस्दीक पहुंचा तो पीछे से मोटर सैकल सवा तीन आरोपियों ने उस पर तेज़दार हत्यारों से हमला कर दिया और उसकी अक्टिवा लेकर फरार हो गए उन्होंने बताया कि डिगई में पांच लाक रुपए थी उन्होंने बताया कि पकड़ेगी आरोपियों के पास से वारदात में इस्तेमाल किया गया मोटर सैकल ह थ्यार लूट की अक्टिवा और धाई लाक रुपएं की नकदी भी बरामत की गई है वह उन्होंने बताया कि पकड़ेगी आरोपियों में से एक आरोपी करन उनकी दुकान में काम कर चुका है और उसे इस बारे में जानकर ही थी कि ये कब जाते हैं और इनके पास कितनी प भबना है मोगा से हल्चल के लिए निशीम मंचंदा की रीपोर्ट एक ठारा अप्रेल नूँ एक मंद पाग्गी वकुआ हुए सी जेदे विच की एक दुकान दार कमल कुमार जड़े है के ने उनना दे जो अपनी दुकान बताके कार आ रहे सं ता उनना दे उपर तिन लो 24 दर्ज किती गई और उस एफ यादी तफीश करंदले वक्षें वक्षें तोर दे पर टीम्स बनाई आ गई हैं ते अब डिस्पीडी साप डिस्पी सिटी साउथ ते इंचार्ज सिए ये इस्पीडी साप दी अबरों सूपर वियं दे विच एक एस सॉल्ट कीता गया जिस सारे पांचे पंजजाब मदन송 को आपर जा जूखका है इस तो लावा जडरी मोख्ध विच इसतिमाल किता गया मोयजा जाती ने जिए जी स्कूटी चोरी कर खोर्या किले आपि मुams फिस कोंटी ने अपर इस दो बावा ता इलावं कर पया ते जडिए इननाने केर्च औ रोड उते मौकेद उपर इस्तिमाल कीती सी, वो सारे बरामद हो चुके नहीं